नमस्कार साथियो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में तो आज आपका खुद से एक कोश्चन है, क्या मैं भी NTPC में जॉब पा सकता हूँ, क्या मैं भी इसके लिए तयार हूँ अगर मेरा पेपर अभी होता है, तो क्या मैं इसमें सफल हो भी पाऊँगा, या फिर नहीं हो पाऊँगा कितने लोग ऐसे हैं इस Class में जिसने कभी खुद से ये प्रशनिक किया हो, क्या मैं इस पेपर को जो इस जॉब को ले सकता हूँ, इस पेपर को पास कर सकता हूँ कोश्चन दो बहुत आते हैं कि सर्फ एक्जाम कभ होगा, एक्जाम अगले साल होगा, बहुत सरी लोग के कमेंट उल्टे सीधे आते रहते हैं कि एक्जाम कल होगा, या एक्जाम जो होगा ही नहीं कभी, या एक साल बाद होगा तो आज उन सभी लोग की आज की एक क्लास है, क्या मैं भी NTPC में जॉब पा सकता हूँ, क्या मुझे इसमें सफलता मिलेगी, तो आज जो रात भर रुग गया इस क्लास में, आज रात पहुत शांदर कटने वाली है, आज रात भर अगर आपने इस क्लास में खुद को गुज तो बिल्कुल आप लोग NTPC में जॉब पा सकते हैं, इसके लिए सर आपको कुछ मैंने इंपोर्टेंट स्पेशल कोशन लिये हैं, इस अधार पर जैसा आपका पेपर इस साल का बनेगा, जो उसका लेबल रहेगा, उसके अधार पर आज हम लोग 100 कोशन डिसकस करेंगे, इसमें आपकी Math भी होगी, Reasoning भी होगी, Science भी होगी और आपकी इसमें Journal Awareness भी रहेगी, ठीक है, तो पूरा एक हमने पेपर सेट किया है, तो बिल्कुल अपकी बार NTPC पार तो बस आजाएए BSA Tricky Classes के साथ, तो आईए शुरू करते हैं, सबसे पहले होगी Reasoning, तो Reasoning का पहल Question आपके सामने आचुका है, इसको बताएए, तो आज की रात होना है क्या हो जाएए, बिल्कुल तयार, तो पहला Question आपके सामने आचुका है, तयार हो जाएए, Tired, Work, Happy का क्या होगा, इसको बताएए, Sir आपको यहाँ पर दिया गया है, ठका हुआ, तो इसका आपका यहाँ से Right Answer क्या हो जाएगा समझी है, सबसे पहले मेरे आप सभी से गुजारिस है, एक Request है, और विनमर निवेदन है कि प्लीज आप सभी लोग जाएए, पहले ये प्रशन सभी के जाकर Share कर दीजे, ताकि सभी लोग इस Class को जॉइन कर पाएं, क्योंकि आज Class है कुछ अलग हटक है, तो जब काम करते हैं बहुत, तो जाते हैं ठक, तो क्या चीज मिलने पर खुशी होती है, आराम मिलने पर खुशी होती है, भोजन करने पर आपको खुशी मिलती है, एक्सरसाइज करने में आपको खुशी मिलती है, या फिर सफलता, तो जो common answer होगा योगा सेक्सिस मिलन ठीक है ना कुछ लोग आएंगे कि अराम सो जाएं बस हमें खुशी मिल जाएगे नहीं तो देखें कुछ की अंसर रेस्ट भी आ रहे हैं ठीक है तो मैं आपको बता दो जैसे काम करने पर हम लोग ठकते हैं तो वैसे ही सेक्सिस मिलने पर हमें सफलता मिलने पर परसंता होती ह समझ रहा है आराम करने पर नहीं खुशी मिलेगी सफलता मिलने पर खुशी मिलेगी ध्यान रिखेंगा अब देखिए आपका अगला कुशन इसको बताईए चौथाई का आपको दे रखा है यहां से आधा तो एकल का क्या होगा इसको बताईगा ठीक है तो देखते हैं सर अब लोगों में इसे कौन बताएगा यहां से क्या हो जाएगा तो अगर आपका आंसर यहां से डवल आ रहा है तो बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा परफेक्ट होगा की लिए रहा है चलियो अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोश्चन देखिए इसको बताईए दिये गए विगल्पों में से बिशम शब्दों को चुनिये मुस्कान खीस निकालना रोना या फिर हसना सर आपको यहां पर देखिए क्या बताना इसको ध्यान समझेए आज आपको बताने क इन चारों में सबसे अलग है लेकि सबसे अलग पता है क्या है जैसे कि मुस्कान हो गई खीकी करना हो गया हसना हो गया यह तीनों आपके हसने से रिलेटेड हैं लेकिन रोना इसमें सबसे अलग है ठीकिना रोना को छोड़कर बाकी सभी खुशी और प्रसंता का बोध करात जबकि रोने से या दुख से इसमें वेधना का बोध होता है तो आप कांसरियां से रोना हो जाएगा यह गीगल्स मतलब होता है खीस निकाला होता है लोग खीखी करते हैं इस तरीके से तो आपका क्राई होगा सबसी अलग ठीक है चलिए अब लेचलते हैं आपको आगे हमार अगला कोश्चन देखिए इसको बताई हो निम लिखित प्रस्ण में दिये गए विकल्पों में से बिसम अक्षरों को चुनिया बी डी एफ जी आई के ओके और आपको दिया गया एल एम ओ या फिर हो जाएगा मारा ओक्यू एस तो क्या लगता है आपको इसका राइट आं इससे पहले मैंने कोश्चन आपको कभी नहीं पढ़ा है और यह कोई प्रीवेस पेपर नहीं है ठीक है ध्यान दीजेगा तो आईए आपको बताते हैं 34 कोश्चन का जमारा राइट आंसर क्या है देखिए मोटिवेट आपको खुद को करना है अगर आपने पेपर निकाल है तो मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम आपके माइंड में जरूर चल लाइगा तो 34 कोश्चन का आपका आंसर क्या होगा बी सी डी इए दो दो इस्टेप आप लोग आगे बढ़ेंगे तो आपका क्या जाएगा बी से डी डी से एफ जी एचाई जेके एल एम लेकिन यहां पर आपका एकी स्टेप आगे बढ़ाया गया तो आपका आंसर सर यहां से क्या हो जाएगा यह होगा आपका सी वाला बिलकुल राइट होगा परफेक्ट हो जाएगा क्लियर है चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोश्चन देखिए इसको बताईए 21 से आ आप आज इस पूरे पेपर को सॉल्व कर लिए और आपके फुल मार्क्स गेन कर लिए यह प्रीवेस पेपर नहीं है तो आप मोटिवेट हो जाएंगे खुद ही अगर आज आपने आप सौ में से सौ कोश्चन कर दिये साही तो कोई मोटिवेट आपको दूसरा करने नहीं आप सौ मी मोटिवेट हो जाएंगे और जब कहते हैं जब खुद को खुद मोटिवेट कर पाते हैं तो दूसरा देखें आपको मोटिवेट नहीं कर सकता आपको खुद ही मोटिवेट रहना है ठीक है क्योंकि आपको आपसे बेटर कोई नहीं समस्ता तो 35 कोश्चन का आप कितना आजाएगा 144 आजाएगा अब देखिए सर इसको 23 दे रखा है आपको 23 इतले 27 दे रखा है 27 की 7 से multiply करेंगे और तीन घटा देगे तो 7 से multiply करेंगे 3 घटाएगे 186 आ जाएगा 17 की 3 से multiply करेंगे हम लोग यहां से 17 की से और फिर तीन घटाएंगे तुमारा आजाएगा 116 लेकिन सी वाले को देखिए अगर सर 23 की सास से मल्टिप्लाई करेंगे साथ तीन एक्केस साथ दुनी चौदा पंदरा सोला 161 में से तीन को अगर आप लोग माइनस करेंगे तो आपका अंसर आजाएगा 158 क्या आएगा 158 आएगा लेकिन यहाँ पर आपको दिया गए 169 गल्ती मिली आपको गल्ती आपके सी वाले में तो सास से मल्टिप्लाई करके तीन घटाना है लेकिन इसमें नहीं आ रहा है 158 आना चाहिए था समझ में आगे आपको चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोशन देखिए इसको बताईए यह है बहुत शांदार कोशन यदी दक् है कि इस वीडियो को ज्याद से लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और बिल्कुल इतना शेयर कीजे ताकि यह क्लास आज की सबसे अलग सब तक पहुंचा है तो दक्षन पूरब को उत्तर में परिवर्थित कर दिया जाता है अब देखिए क्या है यह होता है आपका उत्तर य यह मेरा दक्षन हो जाएगा और आगे देखिए उत्तर पूरब को पश्यम उत्तर पूरब को पश्यम यह पश्यम हो जाएगा तो यह मेरा पूरब हो जाएगा तो आपको बताने दक्षन में क्या होगा यह जो दक्षन हो जाएगा यह क्या हो जाएगा यह पूरब और उत देखिए इसको बताईए ध्यान दीजे आपको क्या दिया गया है यदि P जो है Q का भाई हो तता R का बेटा हो BT की बेहन हो जो Q की पुतरी हो यदि RS का पती हो तो निम लिखित में से कौन सा पॉइंट आपका राइट होगा कौन सा रॉंग चलिए बताईए ध्यान से समझेए सर आपको यहाँ पर बताना है इस कोशन का सही जवाब क्या होगा मैं एक वर और पढ़ रहा हूँ तब तक इसको लगाईए आप लो P is the brother of Q and son of R V is the sister of T who is the daughter of Q if R is the husband of S then which of the following is true चलिए तो आईए आपको बताते हैं इस कोशन का सही जवाब क्या होगा ध्यान से समझेएगा तो सबसे पहले आपको रखा है P जो है क्यों का भाई है और R का बेटा है तो R का बेटा आपको कौन रखा है यहाँ पर R का बेटा आपका बेटा आपका बेट है क्यों का यह इसका भाई हो गया ठीकर आर का बेटा है क्यों का भाई है आगे पड़िए वी जो है टी की बहन है लेकिन क्यों की पुत्री है क्यों की पुत्री आपकी कौन रखी है आपको तीद रखी है देखिए आपको बता दें वी जो है टी की बहन है वी जो है वी यह T की बेहन है और ये जो है क्यों की पुत्री भी है तो क्यों आपकी लड़की होगे आगे पड़ी है यदि R S का पती है अगर R जो है S का पती है तो कौन सा कतन सही होगा अब देखे ये इनके पिता ये इनके माता हो गए और ये इनकी पतनी जी है तो ये दोनों इनके माता-पिता हो जाएंगे तो S क्यों कि, S V की कौन होगे? तो देखिए V जो होगी इसकी पोती हो जाएगे S इनकी दादी हो जाएंगे और S की क्यों कौन होगी? पोत्री होगी तो जिनका भी आंसर यहां से A आ रहा है उनका बिल्कुल राइट होगा, परफेक्ट हो जाएगा समझ में आ गया? तो Sir, अगर आपका आंसर आ रहा V is the granddaughter of S that's a perfect answer समझ में आए आपको? चलिए अगला question देखिए, इसको बताएगे Captain, Lieutenant, Commander Commander, ठीगे न? फिर आपको दिया गए Rear Admiral, और फिर रखा Commodore Arrange the given words in a logical sequence Like करते रहिए, Share करते रहिए और आज का target aim रखते हैं यहां पर 500 like का जब complete होगे तो BSA दोरह एक अलग से paper आपको फुल प्रोवाइट कराए जाएगा आज यह previous paper नहीं है expected paper है आपका 2020 के लिए सबसे पहले आपका क्या होता है इसको ध्यान से देखिए 41 question के अगर मैं बात करूँ समझे एका बड़ाई शांदार question है Lieutenant Commander जल सेना की बात कर रहे है Sir, जल सेना के rank का जल सेना के rank का बढ़ते होगे करम इस पर गार है सबसे पहले होगा Lieutenant Commander उससे उपर Commander फिर Captain फिर आपका होजाएगा Commodore और last में आपका जाएगा Rear Admiral तो 2, 3, 1, 5, 4 option B आपका बिल्कुल right होगा correct होजाएगा तो अगर आपका अंसर यांसे आ रहा है B तो बिल्कुल आपका right है perfect है अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताईए दिये गए विखल्पों में से कौन सा विखल्प नीचे दिये गए शब्दों का सार्थक्रम दर्शा हैगा राश्ट्र, ग्राम, तालूका, जिला या फिर राश्ट्र देखिए अब सबसे पहले होता है ग्राम ग्राम से बनती हैं आपकी तालूका ठीक है ना, तालूका उसे आपका जिला जिलों से राज्जे और राज्जे से आपका एक राश्ट्र बनता है तो 2, 3, 4, 5, 1 that's a perfect answer हो जाएगा option C तो अगर आपका भी answer याँसे C आ रहा है सभी के तरह है तो आप cancer है बिल्कुल right, perfect ठीक है ना, ध्यान से समस्तर ही है sir ध्यान दीजिए हर एक question पर आज की वीडियो साबित करेगी job हमारे लिए है या फिर नहीं और अगर नहीं है तो हमें किस तरीके से अपने strategy को बनाना चाहिए ताकि उसको follow करते हुए इस job को हम अपना बना ले ठीक है, तो आपको खुदु को motivate करना इस पूरे paper को solve करके एक, पांच, दो, छे, तीन, साथ, अगले step क्या होगा चलिए sir बताईए Hello respected sir and ma'am उम्मीद करता हूँ आपके तयारी बहुत ही बढ़िया चलोगी और उसके साथ ही बिस्वास मिलने के बाद ही सब को मिल सकेगा रोजगार तो बस पढ़ते रही है एक, दो, तीन पांच, छे, साथ तो तीन के अदब का आजाएगा, चार आजाएगा तो यहां से सर्फ 43 question का जो आपका राइट answer होगा, यह होगा आपका 4 होजाएगा, clear है, चलिए अब देखिया हमारा अगला question इसको बताएगा आपको क्या दिया गया है पांच, नो, छे, ग्यारा, साथ अगला है इस्टेप क्या होगा, इसको समझिए very important question तो आईए आपको बताते हैं यहां पर भी same logic वही लग रहा है आपका पांच, छे, साथ, नो, दो, ग्यारा, दो, तेरा तो आपका यहां से answer कितना होजाएगा यहां से आपका answer 13 होजाएगा ठीक है, तो जिनका भी answer यहां से 13 आरा है, 13 तो बिल्कुल आपका सर सही है, बिल्कुल राइट है ओके सर, चलिए अब लेचलते हैं आपको आगे हमारा आगला question देखिए, इसको बताईए एक आपको अनुकरम दिया गया थोड़ा सा अलगट के question है आज तक मैंने एक question आपको नहीं बता इस type का एक सर आपको अनुकरम दिया गया है जिसमें एक पद लुपत है दियेगा विगलपो में से वह सही विगल चुलिए जो इस अनुकरम को पूरा करें चलिए, इस स्रीच को आपको complete करके दिखाना है तो बस आज की रात है आप लोग के पास देखते हैं कितने कोशन आप से हो पाते हैं बिल्कुल सही और कितने करते हैं आप लोग गलत अच्छा लगे लाइक करिएगा बुरा लगे डिसलाइक कीजएगा गलतियां बताते रहेगा ताकि उसमें भी सुधार कर सके क्योंकि जितना जाद आप हमें गलतियां बताएंगे आगे उतनी क्लासे आपको परफेक्ट मिलती जाएंगे मैं सुधार करूँगा ठीक न आपकी बातों पर ध्यान दूँगा समझे पहले आपके छोटे वाले लेटर थे एडी आपके एक step बाद यहां पर आ गया फिर दो step बाद आ गया फिर तीन step बाद आ गया अब की बार आएंगे चार step के बाद एक दो तीन नहीं है एक दो तीन नहीं है एक दो तीन चार इसके बाद यहां पर फिर आपका तीन करेक्टर आगे खिसक गई अब की बार आपका जो है एक, दो, तीन, चार चार इस्टेप आगे बढ़ गई समझ में आया कि नहीं आया तो इसलिए आपका आंसर यहां से ए हो जाएगा थोड़ा साला कोशन था है आपका ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को समझ में आ गया होगा तो एक लाइक तो बनता ही है तो प्यारे सर, लगाते रही है, समझते रही है कहीं पर भी डाउट लगे, बताते रही है अब एक खास कोड में डाउन को लिखते हैं 5 at the rate 9 hatch और name को लिखते हैं सर, हम लोग यहां से hatch 6% 3 तो mode को क्या लिखेंगे, इसको बताईए चलिए सर, बताईए आपका यहां से right answer क्या होगा समझे सर देखे यह तो question में आपका answer दे रहा है जैसे कि आपका दे रहा है M तो M दे रहा है यहां पर M का मतलब percentage तो मेरा percentage आजएगा O, down में O आ रहा है O का मतलब at the rate रहा है तो at the rate आजएगा D, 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 D का दरेखा D for down, down का दे रहा है 5 और E, E का दरेखा 3 तो तो percent at the rate, 53, बिलकुल right होगा percent at the rate, 53, का दे रहा है D वाले में दे रहा है तो अगर सर आप कहां से यहां से डी आ रहा है तो बिल्कुल आपका राइट होगा परफेक्ट हो जाएगा समझ में आए आपको सर चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोश्चन देख इसको बताएगे दो तीन उन्चास ठीक है ना तीन चार नौसुसो सोला अगला इस्टेप क्या होगा नौसाद का यह आपको बताना है तो सर आईए मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ इसको समझेगा बहुत ही शांदर कोश्चन आपके सामने है इसको कैसे लगा सकते हैं सोचिए ओके देखी सर कोश्चन लगाने का लोजिक बहुत सिंपल है दो का इसको बहुता है चार तीन का होता है नो तीन का 9, चार का सोला 9सो सोला अब आपको बताना है 9 और साथ का 9 का 81 साथ का उन्चास हमारा आंसर हो जाएगा 81 सा उन्चास यानि कि करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला ठीक है तो अगर सर आपका आंसर यहां से आ रहा है अच्छा ठीक है टाइमिंग चाहिए तो बिल्कुल अब मैं आपको एक ऐसा एक्सपिरेंस देने वाला हूँ जैसा कि आपका रियल एक्जाम पेपर में होता है तो अब मैं आपका टाइमर लगा ले रहा हूँ ताकि आप लोग को बिल्कुल ऐसा एक्सपिरेंस मिले जैसे आ आप एक रियल पेपर दे रहे हैं ठीक है और समय होगा सिर्फ आपके पास कोश्चन को सॉल्ब करने के लिए रीजनिंग के लिए 15 सेकंड अगला कोश्चन आपके सामने है 15 सेकंड आपके पास है चलिए ट्राइ करिए 32 8 4 632 24 4 4 816 3 3 5 1 से आपका क्या होगा बताईगे तो देखते हैं सर 52 कोश्चन का सही जवाब क्या होगा टाइम अप यहां से आपका राइट आंसर हो जाएगा 52 कोश्चन का ऑप्शन ए हो जाएगा तो अगर आपका अंसर यहां से आ रहा है 95 तो बिल्कुल राइट हो ठीक है ना तो देखिए हमारा कैसे मैंने बताया तीन दुनी छे आठ चौक बत्तिस चार दुनी आठ चार चौक सोला तो तीन तिया नौ पांच एकम पांच तो नौ और पांस से क्या बनेगा पिच्च्यानवे बन जाएगा 95 ठीक है सर चलिए अब देखिए आपका अगला कोश्चन इसको बताईए आपके पास 10 सेगेंड होंगे इस कोश्चन को लगाने के लिए हर कोश्चन मैं काली परयाब टाइम दूगा मैमल्स अब आपको सर दे रखा हैं आपर मैमल्स रैप्टाइल्स एंड बर्ड्स इन तीनों के लिए बैंड डिग्राम कौन सर राइट होगा ओके तो आईए अब आपको बताते हैं इसका सही जवाब क्या होगा मैमल्स अलग होते हैं रैप्टाइल्स अलग होते हैं और वर्ल्स आपके अलग होते हैं तीनों आपके बिलकुल अलग हैं तो यहां से सर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा सी वाला बिलकुल राइट होगा परफेक्ट हो जाएगा अगला कोश्चन आपके पास है पहले पढ़ी जाए कोश्चन ध्यान से फिर मिलेंगे 10 सेकंड कैसे देखिया निम लिकित आरेक में आयत पुरुषों को ब्रत सहरी को आयत दिखाते हैं आपके पुरुषों को आयत हो गया पुरुषों सिक्षित भी है शहरी भी है पुरुष भी है कॉमन नंबर आपका क्या जाए यहां से यह होगा आपका चार आपका होगा सही जवाब चार हो जाएगा ओके अगला कोश्चन देखिये इसको बताईए अब आपको मिलेंगे सिर्फ यहां पर 10-10 सेकंड पहला कोश्चन आपक आपको 56 कोश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री एक्ट ऑर डी एम हुमन रिसोर्ट्स डेवलोप्मेंट मिनिस्ट्री चलिए अगला कोश्चन आपके पास है इसको आप बताएंगे हाल ही में ब्राजील में राश्मतिन चुनाब में किसे सफलता मिली सर आपको बताना है कि हाल इमें ब्राजिल में हुए राश्वर्ष चुनाब में किसे सफलता मिली चलिए बताइए सर ओके यहां से आपका राइट आंसर हो जाएगा जायर बोल्स नारो को आपका सही जवाब हो जाए गैने जायर बोल्स नारो ओकी नेक्स कोशिन देखिए आईए इसको लगाते हैं कोशिन को चले बताईए हाल ही में किस देश के साथ भारत के दीपक्षिय समुद्री अभ्यास सिम बेक्स किया गया इंडोनेशिया, मालदीब, श्रीलंका या फिर सिंगापूर बताईए प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेर करिएगा, अगर आप इस आज 100 में से 100 स्कूर कर पाते हैं तो बिल्कुल आप हैं बिल्कुल तयार इस जॉब के लिए तो 58 कोशिन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा, सिंगापूर करेक्ट आंसर आपका सर क्या होगा यहां से, सिंगापूर हो जाएगा इस कोशिन का बिल्कुल राइट आंसर, चलिए अगला कोशिन देखें सर हमारे क्या दे रखा है यहां पर, इसको समझे हाल ही में बालीजे, पद्रिका, फोप्स, इंडिया दोर जारी, रिपोर्ट की मुताविक भारत की सबसे धनी, व्यक्ति मुकेश, अमबानी की संपत्ति कितनी है 40 अरब डॉलर, 42 अरब डॉलर, 37.3 ट्रिलियन डॉलर, या फिर आपका हो जाएगा 48.7 ट्रिलियन डॉलर परफेक्ट हो जाएगा, तो जिनका भियांसरा रैसी है, बिलकुल सही हो, अगला कोश्चन आपके सामने है, इसको बताएगा, अब आपको बताना यहां से, हाल ही में चीन ने, दुनिया का, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ सजिश कर रहा हूँ, मेरा अधिश सिर्फ आपको पढ़ाना है, और सही चीजे बताना है, गाइडेंस देना है, कि अगर आपने इन टॉपिक को नहीं पढ़ा है, तो मेरी आप लोगों से अपील है, हाथ जोड़कर रिक्ष्ट है, कि प्लीज इन प्रशनों को भी पढ़ लीजिएगा, पढ़ अगर आपको आगे, हमारा अगला कोश्चन देख इसको बताईए, हाल ही में, किस देश ने मरत्युद अंड को समाब्द करने की कोश्ट ला की है, चली बताईए, हाल ही में, किस देश ने मरत्युद अंड को समाब्द करने की घोश्ट ला की है, थाइलेंड, भारत, ताइवान, या फिर मलेशिया, तो आईए सर आपको बताते हैं, 61 कोश्चन का आपका सही जवाब होगा, मलेशिया, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा है, या से मलेशिय ठीक है न, अगला कोश्चन देखिए, इसको बताइए, हाल ही में, जारी, ग्लोवल हंगर इंडेक्स में, भारत का इस्थान क्या है, सभी बताएंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, मिलकर सपोर्ट करेंगे, वेरी गुड सर, आपने बिलकुल राइड बता है, सही जवाब होगा, आपका एक सो तीनवा, ठीक है न, और आपको मैं बता दूए, यहां पर दिया गया आपको, आई, एफ पी आराई, आई, एफ पी आराई, का मतलब था है, इंटरनेशनल, फूड पॉलिसी, रिसर्च, इंस्टिट्यूट, तो इसके दौरा जारी, ग हाल ही में, किस अफरीकी देश के साथ, भारत ने अपरादिक मामलों में, सही जवाब यहां से क्या हो जाएगा, आप्शन ए हो जाएगा, मुरक्को, तो जिनका बियां से मुरक्को आ रहा है, उनका बिल्कुल राइट है, परफेक्ट है, चलिए, सर अब देखिए, आपका अगला कोश्चन इसको बताईए, हाल ही में, राष्टिये प्रेस दिवस के अपसर पर किने राजा राम मोहन राय प्रुषकार प्रदान किया गया, ओके, 64 कोश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, नरसिम्मन राय को, नरसिम्मन राम इस कोश्चन का बिल्कुल राइट होग पर्फेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, नरसिम्मन राउ, अगला कोश्चन आपके सामने है, चलिए, बताईए, यादब या फिर उमेश यादब, चलिए, बताईए 65 कोश्चन का हमारा सही जवाब होगा, कुलदीप यादब, ठीक है, तो अगर आपका भी आंसर हैं से कुलदीप यादब आ रहा है, 65 कोश्चन का, बिल्कुल राइट है, पर्फेक्ट है, आप ले चलते हैं आपको आगे, हमारा अगला कोश्चन देखिए, इसको बताईए जलिया वाला बाग हत्या काईट कब होआ था, सर जलिया वाला बाग हत्या काईट कब होआ था, छीक है ना, क्या होगा इसका राइट आंसर, ए, बी, सी या फिट डी ओके, यहां से आपका सही जवाब होगा, 13 अप्रेल 19, इसको बताईए आप लोग, 67 आपके सामने है, भारत के राश्च्पदी के संबन में निमलिकित में से कौन सा कतन सही है आपको बताना या से, भारत के राश्च्पदी के संबन में कौन सा वाला आप्शन बिलकुल राइट है ओके, सही जवाब होगा, प्रतेक आम चुनाप के पश्चात, वे संसत के प्रतम सत्र को सम्मुदित करते हैं तो अगर आपका भी आंसर सभी के तरह ए आ रहा है, तो बिलकुल आपका राइट होगा, परफेक्ट होगा नेक्स्ट कोश्चन प्लीज, इसको बताएगे सूरे की सबसे उपरी परत को क्या कहते हैं अरपिता, कुमारी, मैम आपको बता दे, वर्तमान समय में आपका 102 है, ठीक न, 2018 की मैंने बताया आपको, वो आपका 103 है, ठीक है, चलिए मैं बताना भूल गया, वर्तमान समय का आपको, तो सूरे की सबसे उपरी परत क्या होगी, 68 कोश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा, कोरोना, किरिट, इस कोश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा, चलिए, अब ले चलते हैं आपको आगे, हमारा अगला कोश्चन देखिए, इसको बताइए आप लोग, निम लिखित में से कौन सी हवाए, भूमद्य सागर से भारत के उत्तर पश्चिम भाग की और चलती हैं, सर आपको बताना यहां से, निम लिखित में से कौन सी हवाए, भूमद्य सागर से भारत के उत्तर पश्चिम भाग की और चलत चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोश्चन देखिए इसको बताइए आवाज की माप क्या है सर आवाज की माप क्या है बहुत बार मैंने आपके साइब डिसकूस किया आपको याद होना चाहिए ओके सही जवाब होगा हमारे आसे डेसिवल करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा डेसिवल प्रते किरिया की उसके तुल्ले और एक विपरीत प्रतिकिरिया होती है यह न्यूटन का कौन सा नियम है फर्स्ट, सेगेंड, थैर्ड या फिर फोर्थ बताएंगे आप सभी लोग सर, 71 कोशन का मारा राइट आंसर होगा ओप्शन सी त्रतिय नियम देट सा पर्फेक्ट आंसर ओके, नेक्स्ट कोशन प्लीज आईए, देखते हैं यह रहा आप सभी के सामने किये गए कारे की दर को क्या बोलते हैं उर्जा, शक्ती, गती या फिर आवेक्व ओके सर, 72 कोशन का सही जवाब होगा हमारे यहां से शक्ती, डेक्स्ट कोशन प्लीज इसको बताइए अब केंदरी बल दोरा कितना कारे किया जाता है पॉजिटिव किया जाता है जीरो, नेगेटिव या फिर आपका होगा यूनिटी ओके सर, सही जवाब होगा ओप्शन भी आएगा अब केंदरी बल दोरा सून ने कारे किया जा सकता है नेक्स्ट कोशन आपके सामने है इसको बताइए क्या होगा यदि किसी बस्तू को उचाई से नीचे गराय जाएगा और वाह का प्रतरोद ना हो क्या होगा अगर किसी बस्तू को उचाई से गराय जाए और वाह का प्रतरोद ना हो ओके सर, 74 कोशन का सही जवाब होगा its speed will increase यानि की उसकी गती बढ़ जाएगी अगर किसी प्रणाली पर कारे करने वाले टॉर्क के सदिस योग सूनने है तो वह बस्तू होगी इस्थिर संतूलन रुपांदर संतूलन में रेखिये संतूलन में या फिर घोल्णी संतूलन में ओके सर 75 कोशन का आपका आंसर हो जाएगा option D आजाएगा rotational equilibrium यानि की घोल्णी संतूलन ये होगा इस कोशन का आपका right answer अगला कोशन आपके सामने है कमानी तुला किस द्धान पर काम करती है the spring balance work on the principle of Boyle's law, Hooks law, Vernollis principle, Pascal law okay sir 76 कोशन का मारा right answer हो जाएगा क्या होगा आपको बताते हैं सही जवाब होगा 76 का option B है Hooks law correct answer हमारा होगा Hooks law next question please try again श्यान्ता के बारे में निम्लिकित में से क्या चीज़ सही है श्यान्ता के बारे में निम्लिकित में से क्या सही है A, B, C, F, E, D ओके तो आईए आपको बताते हैं सही जवाब हो जाएगा Viscosity of liquid decrease with increase in prices दाम में ब्रद्धी के साथ रवो की श्यान्ता घटती है तो सर आपको बताते हैं यहां से सही जवाब होगा option D अगर आप कांसर यहां से आ रहा है D that's a perfect next question sir देखिए प्लीज युवा मानब शरीर में चवाबनक और अगर चवाबनक का अनुपात कितना होता है molars और pre molars का ratio आपको बताना है that's a very very important question ऐसे आएगे question इस वार आपके paper में okay sir आईगे आपको बताते हैं यहां से आपका answer हो जाएगा option B है चवाबनक का अनुपात है तीन अगर चवाबनक का है दो तो तीन अनुपात दो इस question का होगा बिलकुल right answer अगला question देखिए आपके सामने दिया गया है इसको देखिए किस तरंग की प्रवलता उसके निम्लिकित में से किसके अनुपात में होती है आयाम आयाम का वर्ग ठीक है आयाम का वर्ग मूल या फिर आयाम का घन चलिए बताइए यहां से आपका right answer क्या होगा A B C या फिर D very good sir 80 question का आपका सही जवाब होगा option भी आएगा square of amplitude ठीक है square of amplitude इस question का आपका यहां पर सही जवाब दिया गया है अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताइए कहता है कि किसी जन्षन ने प्रिवेश करने वाली कुल धारा उस जन्षन को छोड़ने वाली कुल धारा के बरावर होती है लैंज का नियम, हुक का नियम, ओम का नियम या फिर किर्च ओफ लाव किर्च ओफ फर्स लाव क्या होगा इसका right answer सर बताइए A B C आपे D 81 question का सही जवाब होगा किर्च ओफ फर्स लाव आने वाली धाराव का योग जाने वाली धाराव की योग के बराबर होता है ये है आपका किर्च ओफ का फर्स लाव नेक्स्ट कोशन प्लीज ट्राई इसको अगर यह फिर से ट्राई आप लोग कीजएगा अगला कोशन आपके सामने है निम लिखित में से कौन सी विद्दु चुम्ब के तरंग नहीं है चलिए आप लोग बताईए ये भी इंपोर्टन कोशन आपके सामने है और आपके पास क इसका राइट आंसर क्या होगा तो आपको बताते हैं सही जवाब होगा कैथोर्ड रे ओके इस कोशन का सही जवाब होगा कैथोर्ड रे चलिए नेक्स्ट कोशन प्लीज इसको ट्राई करिए सर सूरे की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रियूग किया जाता है देखिए प्रतिवा मैं मैं आपको बता दूं 100 कोशन किसी से नहीं होंगे उनकी जौब नहीं लगेगी मैंने आपसे ऐसा नहीं कहा है हमने सिर्फ आपसे इतना कहा है जिनके 100 कोशन में से अगर अच्छा स्कोर रहता है 90 प्लस 80 प्लस अगर स्कोर जाता है तो उनकी तैयारी अच्छी होगी और उन्हें जो है थोड़ा बहुत ही पढ़ना रहे गया लेगिन अगर आपका 80 माइनस जाता है 90 माइनस अगर आपका स्कोर जा रहा है तो अभी आपको अपने स्टेडी पर और ध्यान देना है और अपने स्टेडी को जो है और बैटर करना ताकि आप इसक साथ है पूरा BSA परिवार आपके साथ है चलिए इसको बताइए सूरे की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जा सकता है तो 83 कोशन का आमारा राइट आंसर क्या होगा आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी आएगा स्पैक्ट्रो हीलियोग्राफ ओके और कि ने रिजनिंग मैंने पढ़ा दिये अपकी जीएस मैंने पढ़ा दिये अभी चलिए साइञी καस्पैक्ट्रो हीलियोग्राफ अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला कोशन देखिए इसको बताईए आकाश या समुद्र की नीलिमा को मापने के यंद्र को क्या बोलते हैं वेदी मीटर आपका रखाए सेरनोग्राफ चले बताए आपके पास 10 सेकंड इसका सही जबाब क्या होगा साइनो मीटर या 84 कोशन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा यह होगा आपका यहां से साइनो मीटर ओके इस कोशन का सर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा साइनो मीटर हो जाएगा कि लिए रोग इतनी बात अगला कोशन आपके सामने है बिजली के हीटर में कौन से समगरी सेक्ट संदार नाइक्रोम का दो चाले अब देखें अगया कॉस्टन इसको लगाये और प्लीज आप लोग मिलकर सम्पोट करिए आज की क्लास बहुत शांदर और जांदर तो सभी लोग मिलकर शेर करते रहें ताकि आज की क्लास को सभी लोग जॉइन कर पाएं और सभी लोग अपने एक्जाम में सफ़ल हो पाएं सेक्स टेंट उपकरण का प्रयोग किस में होता है इस्त्री रोग विशेशक विज्ञान में नौचालन जर्म नियंतरन या फिर हो जाएगा चिकिस्सा उपचार चलिए बताईए ओकी सर 87 कोशन का हमारा सही जवाब होगा नैविगेशन में नौचालन में ठीक है न तो सेक्स टेंट ये इसका यूज करते हैं हम दो किस में करते हैं एक टैप का उपकरण जो आपके दो धरश्टी के बस्तू के बीच बने कोड के मान को ग्यात करने के लिए प्रुक्त किय किसी ग्रह की त्रिज्या आर की कक्षा में परिक्रमा अबदी टी है त्रिज्या चार आर की कक्षा में परिक्रमा अबदी क्या होगी इसको बताईए ऐसे आएगा कोश्चन तू क्या करेंगे तो यह एक नुमेरिकल बेस्ट कोश्चन आपका दिया गया है फिलाल मैं कैपल दर का तीसरे नियम से सूरे के 4 और ग्रह एक चकर जतने समय में लगाता है उससे उसका परिकरमन काल कहा जाता है परिकरमन का वर्ङ ग्रह परिकरमन का बर्ग T-square ग्रह की सूरे से R³ के इसका यूज करेंगे इस क्योशन पर और हमारा answer यहां से क्या आ जाएगा तो लगाते इस question को ती स्क्वेर बराबर यहां से आ जाएगा 64 T3 यहां से इसको काड़ेंगे T बराबर मेरा जाएगा यहां से 8 T तो आपको मैं बता दू यहां से आपका right answer क्या होगा option B वाला बिल्कुल right होगा ठीक है चलिए मैं आपको समझाते हैं कैसे लगाएंगे तो मैंने आपको बताए परिक्रमार का वर्ग इस question का अंसर आपका बी आएगा कैसे आया कहां से आया अब इसके वारे में समझ लीजिए ध्यान दीजेगा तो देखिये आपको बताते हैं कैसे लगाना है समझे किसी ग्रह की तरिज्या आर दे रखिये आपको दे रखा अबदी अटी और फोर आर तरिज्या पर परिक्रमा अबदी क्या होगी आईए इसको सीखते हैं कैसे लगाना है हम लोग को पता है कि परिक्रमल का वर्ग होता है परिक्रम के पर होता है ग्रह की सूरे से औसा दूरी R के घन के अनुकरमपाती तो T2 अनुकरमपाती हो जाएगा यहां से R3 इसको लिखेंगे T2 बराबर लिखेंगे यहां पर मेरा आजाएगा 4R का whole of cube थोड़ा से इसको erase करेंगे T1 का square बराबर आजाएगा मेरा चार का हो जाएगा चार चॉक सोला चॉक 64 64 के आर क्योग आगे समझ में आपको तो यहां तक तो सर मेरा क्या हो जाएगा equation मेरी यहां से one set होने वाले है देखिए अब इसको क्या करूँगा मैं 64 64 64 को मैं ले जाओंगा upon में यहां से मेरा हट जाएगा के आर क्योग आजाएगा समझ में आगे आपको तो अब मैं यहां पर क्या करूँगा मेरी पहली जो equation थी वो मेरी यह थी टी वन का होल अफ इसकार बराबर था 64 के आर क्योग और मेरी दूसरी equation आगी यहां से टी वन का स्कॉइर बटे 64 बराबर आजागा यहां से के आर क्योग तो इससे ही आपका कैंसल हो जाएगा और आपका फाइनली क्या बचेगा पहले और दूसरे साब का जाएगा टी आटी तो यहां से आपका अंसर आजाएगा सर एट ली आएगा आप समय आएगा चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताएगे यह है बहुत ही शांदार question science का घटना दे रख्की और आपका समय अंतराल दे रख्क है जैसे की x किल्णों का 10 की पावर माइनस 8 किसी परमाडू की उत्तेजित अवस्ता का जीवन काल दे रख्क है 10 की पावर माइनस 1 मानव हरदय की किरमिक धड़कनों का दे रख्क है आपको 10 की पावर 0 और प्रफिवी का घुडन काल दे रख्क है आपको यहां से 10 की पावर 5 तो इन में से कौन सा जोड़ा का मिलान बिल्कुल राइट है, चलिए बताईए, चलिए सर बताईए, आईए आपको बताते ही, यहां से आपका सही जवाब क्या होगा, हिम्मत अगर आप हार गए हैं, तो कोई बात नहीं, लेकिन जो आज लगे रहेंगे, यहां पर 100 कोश्यन तक, इसका मतलब है, आप जौब की तियारी के लिए बिल्कुल अलर्ट है, ठीक है ना, तो आपको बताते ही, यहां से आपका सही जवाब क्या होगा, 89 कोश्यन का जो आपका परफेक्ट आंसर होगा, यह होगा आपका बी वलब, 3rd and 4th, क्योंकि मानव हर्द है कि करमिक धड़कुनों की बी परफेक्ट, चलिया, अब ले चलते हैं आपको आगे, हमारा अगला कोश्यन आपके सामने है, जो प्रोग्राम एक सिस्टम के फंशन को, सर आपको यहां पर क्या दिया गया है, जो प्रोग्राम एक सिस्टम के फंशन को दूसरे सिस्टम पर नकल करेगा, उन्हें क्या बोल सर 91 कोशन का आपका सही जवाब होगा option A आएगा emulators करेक्ट आंसर होगा सर आपका option A है emulators अब लिचलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताईए एक आपचारिक भासा जिसकी जानकारी या ज्यान को व्यक्त करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है और जिसे अ mark-up language या फिर आपका होगा modeling language चलिए बताईए ओके तो आपको बताते हैं 92 कोशन का आपका यहां से सही जवाब होगा option D आ जाएगा modeling language ओके correct answer आपका होगा modeling language next question प्लीज ट्राइ करिए आप सभी लोग कितने gigabytes एक petabyte के बराबर होता है how many gigabytes is equal to one petabyte चलिए बताईए सभी लोग ओके आपको बताते हैं यहां से इस question का सही जवाब होगा option D आएगा यहां से 1024 into 1024 that's a perfect answer next question देखिया हमारा क्या दिया गए इसको समान तत्व के सभी isotope में क्या होता है सर आपको यहां पर बताना है समान तत्व के सभी isotope में क्या होता है different atomic numbers and different atomic mass different atomic numbers and same atomic mass क्या होगा सही जवाब चलिए बताईए 94 question आपके सामने okay sir very good 94 question का मारा सही जवाब होगा option C एक जैसी परमालविक संक्या किन्तु भिन परमालविक सहे थी the same atomic numbers and the different atomic mass मतलब atomic number उनके same होते है और atomic mass उनके different होते है तो यहां से आपका right answer क्या हो जाएगा इसका option C हो जाएगा आइसो टोप में क्या होता है परमालू करमांग समान लेकिन परमालू भार अलग-अलग clear है चलिए अब देखिए आपका अगला question इसको बताएंगे भारी जल क्या है चलिए बताई भारी जल आपका क्या है very very important monetarium oxide, polytarium oxide, deuterium oxide या फिर आपका हो जाएगा tritium oxide तो आईए आपको बताते है 95 question का आपका सही जवाब होगा option C आएगा deuterium oxide तो अगर आपका answer यां से आ रहा है deuterium oxide that's a perfect answer अगला question आपकी screen पर है जिवास्म यानिकी fossils सर जिवास्म यानिकी fossils के अध्यन को क्या बोलते है ओके 96 question का मारा right answer हो जाएगा option D आएगा जिवास्म विज्ञान तो अगर आप cancer यां से आ रहा है पैलेंटियोलोजी that's a perfect answer इसको बोलते हैं जिवास्म विज्ञान next question देखिए निम लिकित में से किसका सराव जिगर से होता है चलिए बताईए निम लिकित में से किसका सराव आपका जिगर से होता है glucose, iodine, cortisol या फिर pit very good sir सही जवाब होगा आपका option C है वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा, मिलकर सबी लोग support करेंगे तो फिलाल हमारा अगला question देखते रही है आप लोग इस वार सफलता मिलेगी, सबको निश्यत रूप से बहुत मेहनत कर रहे है आप लोग इस टाइम पर जितना मैं मेहनत कर रहा हूँ आप लोग के साथ में उतरा हैं मेहनत आप लोग कर रहे हैं खुद के लिए तो बस करते रही है और आगे बढ़ते रही है प्रेड़क कौशन मस्तिष के कौन से भाग के साथ समन्दित है चलिए बताईए Motor skills are associated with which part of the brain Frontal lobe ठीक है ना भितिय पाली लॉकिक भाग या फिर आपका हो जाएगा या से पश्चक पाल भाग चलिए तो पश्चक का पाल भाग इसका right answer क्या होगा 98 कोशन का ही आपको बताते है 98 का हो जाएगा ललाट भाग इसको बोलते है Frontal lobe Frontal lobe that's the perfect answer ये गून चिंतन एक आगरता नियोजन भावुकता हमारी भावना है हमारी याद्दास इस्मरती हमारे तर्क, लॉजिक, बिवेक और संकल्प आधी का नियंतरन होता है यहाँ पर तो यह होगा frontal lobe तो अगर आप कहां से यहां से आ रहा है frontal lobe तो बिल्कुल आपका right होगा perfect होगा दो कोशन के बाद होगी math की शिरुवात तो बिल्कुल रहेगा आप लोग तयार और ध्यान से पढ़ते जाएगा यहां पर पहलागरा और इसकरवी सर पहलागरा और इसकरवी क्रमसा कौन से बिटावनों की कमे के कारण होते हैं चलिए बताएगे A, B, C या फिर D चलिए आपको बताते हैं सर 99 question का आपका right answer हो जाएगा यहां से option A आएगा बिटावन C and बिटावन B3 तो इसको ध्यान देखिए के सर आपको क्या दिया गया है पहलागरा और इसकरवी जो है आपके क्या हो जाएगे बिटावन C होगा और बिटावन B3 होगा ध्यान देखिएगा यह भी बहुत important question आपको दिया गया यहां से जो मैं आपको बता रहा हूँ अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताईए अब यह देखिए आपका अगला question आपके सामने है अब पढ़ेंगे math math की होने वाले शुरुवात तो अगर आपको भी math आती है तो आज मैंने आपको reasoning में बता दिया current बताया gk बताया science बताया और अब बारी है आपकी math की तो यहां से आपका 100 question का सही जवाब होगा यह होगा आपका option C आएगा पानी में उच्छ मातरा में fluoride के करण तो दात के animal के carbon एक प्रिकार का साधारन रोग है जो प्रिहा पानी में उच्छ मातरा में fluoride के करण होता है तो आपका answer यहां से आजाएगा C वाला अब शुरुआत करेंगे गड़ित की पहला question आपके सामने है बहुत ही शांदार इसको बताईए इस करभी जो आपका vitamin C से होता है बिलकुल होता है बिटाविन C आपको दे रखा है यह तो मैंने आपको बता है ना बिटाविन C और आपको दे रखा है बिटाविन B3 ठीक ना तो पहला गरा भी तो आपको यहां पर दे रखा है 99 question समझ में नहीं है आपको बिटाविन C की कमी से होता है स्करभी और जो पहलागरा होता ना विटावन बी थ्री की कमी यह से सर आपको सर पहला गरा होता है ठीक है तो अब आपको जो अच्छा लगे कर सकते हैं तो देखिए इस परिमे संक्या यहां से क्या हो जाएगा 32 दे रखा ना 32 दो दुनी 4 दुनी 8 दुनी 16 दुनी 32 बत्तिस बत्त दो की पावर 5 यहां पर रूट में भी 5 रूट दे रखा 32 तो यह संक्या हमारी 32 हो जाएगी क्योंकि इसका मान हो जाएगा 2 बाकी हमारी कोई भी संक्या परिमे नहीं है यहां से आपका आंसर हो जाएगा option B ठीक है चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताईए सर 145 मीटर लंबी एक train 655 मीटर लंबे पुल को 36 सेकंडों में पार कर लेती है तो train की गती क्या होगी इसको बताईए चलिए आपको बताते हैं इस question को आपको कैसे लगाना है कैसे समझना है हमें निकालना चाल चाल बरा तो दूरी बटे समय दोनों लंबाईयां जोड़ लेंगे और समय आपको उधर रखा 36 इससे करेंगे divide तो देखिए 145 पि 5 5 10 7 800 नीचे आजागा 36 अब मेरा जो answer होगा ना वो किस में आएगा मीटर पर second में आएगा लेकिन हमें चाहिए किलोमीटर प्रदी घंटा में तो हम लोग इसमें क्या करने वाले हैं इसको समझेगा किस से multiply करेंगे 5 बटे 18 से सर या फिर 18 बटे 5 से तो आईए आपको बता होगा 80 किलोमीटर प्रती घंटा ओके सर तो अगर आपका अंसर यहां से आ रहा है 80 किलोमीटर प्रती घंटा तो बिलकुल आपका राइट होगा परफेक्ट हो चाहिए अब लेचलते हैं आपको आगे हमारा अगला question देखिए इसको बताईए दिये गए क्रम में 20 पद क्या क्राई करिए तो हमारा formula है क्या होता है t20 वारा tn वारा formula होता है हमारे यहां से n पद के लिए tn a plus n-1 into d यहां लोग नपड़ा होगा यहां पर a क्या है सर आपका a है आपका पहला पद n है total पदों की संक्या और d होता है दो पदों की बीच का अंतर हमें निकालना है यहां रखा मैनस का 50 प्लस एन माइनस बन बीस में से एक घटाएंगे तो 19 हो जाएगा और द द रखा है 50 और 47 प्लस का 3 द रखा है 19 तीया 57 प्लस का माइनस का 50, 50 में से 50 घटाएंगे, कितना आजाएगा? साथ आएगा, साथ का आएगा, जल्दवाजी में पेपर में ऐसी गलतियां करते हैं, तो 57 है बड़ा, 50 है छोटा, तो क्या आएगा? माइनस का साथ आएगा? नहीं, सर, प्लस का साथ आएगा, ध्यान से कोश्चन को समझेगा, फिर लगाईएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा D वाला, ठीक है, चलिए, अब देखिए आपका अगला कोश्चन, लाइक जरूर कीजएगा, अगर आपने अभी तक अपनी इस क्लास को लाइक नहीं किया है, तो म समझेगा, सर, पिनाकी जो है भासवती से नौ साल छोटी है, पिनाकी भासवती से नौ साल छोटी है, तेरा वर्षों के बाद भासवती क्या है हो, पिनाकी क्या है उसे बन पॉइंट टूगना हो जाएगे, पिनाकी के वर्तमान आयू कितनी है, चलिए, इसको बताईए, क् भासबती की जो आयू है ना पिनाकी की आयू से 1.2 ना हो जाएगे अगर पिनाकी 1 है भासबती हो जाएगे 1.2 पॉइंट आइक जिऊरो बढ़ा जेंगे तो 2 चंग 12 दो पंजी 10 तो मेरा यहां से भासबती आजागा 6 X पिनाकी आजागा 5 X तो मैं क्या करूंगा इसको 13 साल इधर ले आओंगा यह तो 13 सल बात की बाद ना 13 वर्षों के बाद मैं 13 सल पहले लाओंगा इस रेशियो को तो पी की जगा लिखूंगा 5x-13 5x-13 बराबर लिखेंगा बी को लिखूंगा मैं यहाँ पर 6x-13-9 इसको solve कर लिजे 6 में से 5 जाएगा तो आपका बचेगा एक्स ठीक ना और इधर आपका जागा 9 आजाएगा तो एक्स का मेरा 9 आ गया 9 चक चौबन और 9 पंजे 45 तेरा सल पहले न क्या हो जाएगे यह आपकी भास्वती थी और यह आपकी पिनाकी ती 13 पहले में आयों निकालनी है किसकी पिनाकी की तो पिनाकी की 13 सल पहले क्या हो जाएगा 5 में से 3 गया 2 और 4 में से 1 गया 3 तो हमारे इस question का सही जवाब क्या होगा 32 हो जाएगा तो अगर सर आपका भी आंसर यहां से 32 आ रहा है तो बिलकुल आपका राइट होगा परफेक्ट होगा समझ मियारा आपको चलिया अब अगला कोश्चन आप लोग ट्राई कीज़ेगा सर अमारा नेक्स्ट कोश्चन देखिए इसको बताईए किसी मिस्री धातू में सर आपको बताने आसे किसी मिस्री धातू में 35 परसंट चांदी थी यदि मिस्री धातू की मातरा 119 ग्राम चांदी होगी तो मिस्री धातू में अन्य तत्वों की मातरा कितने परसंट होगी कितने ग्राम होगी इसको बताईए चलिए बताईए तो आईए आपको बता दें स्कोशन को कैसे लगाना है समझे तो आपको दे रखा 35% बराबर 119 कि यह चांदी है और यह ग्राम में चांदी है तो 35% बराबर आपको दे रखा है यहां से 119 हमें निकालना अन्य तद्दगों की मात्रव मतलब 55% की वेलों निकाल लिए 35% दे र इसको 7, 35, 7, 1, 6, 7, 9, 6 हमें किसकी निकालने 55% काराइं तेरा से करेंगे तेरा से करेंगे इधर और तेरा से मल्डिपला करेंगे इधर तो ते तेरा पंजे पैसट इधर मेरा आ जाएगा 65, 13, 61, 9, 13, 13, 23, 27 की हमने आप पर कितना आ जाएगा 22, 12, 21 आजाएगा तो 25, यानि की सर हमारा 65% की वैलू कितनी हो जाएगी यह होगी 221 ग्राम तो अगर आपका आंसर आ रहा यहां से बी वाला बिल्कुल राइट है दर्शन मेर सर मैं आपको बता दूँ क्या पूछा गया था कोश्चन में कोश्चन में आपको दिया गया था 35% चांदी है 119 ग्राम चांदी तो एक आपकि धातू हो गई यह आपकि धातू है बड़ी सि संचनी कीठातू है मिष्र धातू इसमें चांदी होगी 35% बचा ऐसे अपका अन्ने हो जाएगा तब यह थो चीछ पर्सेन की हो जाएगी तो आपको यह दिरक्ता है 119 दिरक्ता है तो यह किसके बराबर हो लाइक करते रहेगा सर अगर आपको अच्छा लग रहा है वीडियो अब देखें आपका अगल्या कोश्चन इसको बताईए पांच हजार एक तालिस का वर्गमूल क्या होगा तो आईए बताते हैं कैसे किसी भी संख्या का स्क्वाइर निकालते हैं तो आप सभी को सब्जाने का प्रियास करेंगे इसको देखिए 17 कोश्चन बड़ा ही इंट्रेस्टिंग कोश्चन है वर्गमूल निकालना तो आपको आता ही है और यहां से आपका आंसर हो जाएगा 71 7 का इसकोर 49,1 का 0,1,7,1,7,2,14 तो कितना हैYO roller आपकोols, petty 42,51 हो जाएगा तो आपका सही जवाब यहां से क्या हो जाएगा ठीना जी तो आपका यहां से आंसर हो जाएगा 71 अब ले चलते हैं आपको आगे हमारा आगला कुश्चन देखिए इसको आप सभी लोग बताईए यहां पर क्या दिया गया है दो वर्षों के लिए प्रतिवर्ष 4% साधारन व्याज की दर स मूलधन 375 पर अरजित व्याज कितना होगा आपके पास एक एवल 15 सेकंड चलिए ट्राई करिए तो 15 सेकंड आपके पास है आप सभी को बताना है क्या होगा इस कोश्चन का सही जवाब दो सालों के लिए प्रतिवर्ष 4% साधारन व्याज की दर से मूलधन ने रखा 375 तो इस पर आपका व्याज कितना होगा बताईए क्लास बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बहुत ही महनस से मैंने एक एक कुश्चन आपके लिए सेलेट किया है तब जाकर मैं क्लास प्रोवाइट करा रहा हूं ठीक ना तो मैंने पहले ही आपको इस लिस्ता में बता दिय तो बस इसको सॉल्ब करेंगे आप लोग सॉल्ब करने के बाद आपका बचे का यहां से चार दुनिया चार से काट देंगे पच्चेस पच्चिस इसको काट देंगे इधर बचे का मेरा 147 यह बचे का दो दो सत्य चौधा ठीक है ना 249 दो एकम दो सही जवाब होगा 294 लाइक जरू कीज़ेगा शेर कीज़ेगा मिलकर सर आप लोग सपोर्ट कीज़ेगा अब इसको देखिए अगर आपके पेपर में यह कोश्चन अगर आता है तो क्या आपको 9th और 10th क्लास के कॉंसेप्ट याद है या नहीं है जैसा कि यदि 3x2 प्लस kx प्लस k बराबर 0 का कोई समाधान नहीं है no solution has no solution तो k का मान निम लिखित में से किस की अनुसार होगा ये आप सभी को सर बताना है तो इस question का आपका right answer क्या होगा आए आपको सर बताते हैं अगर 3x2 प्लस kx प्लस k बराबर 0 है इसका कोई solution नहीं है कोई हल नहीं है तब दिये गए समिगणे मू ठीजल होंगे तो आईई आपको बताते है हमारा क्या हो जाएगा इसको लिखेंगे हम लोग यहां से B स्कॉयर माइनस 4ac less than 0 तो कालपनिक हिसाफ से मान चलेंगे अब क्या कि रहाँगा हमारा देखे can रखे क्या देरा रखा है बी देरा कोई आपर देखे can रखा है क्या देर रखा है तो हमारे यहांसे दोगा k का स्कॉयर माईनस 4 4 यह आपको दुरeton पर 3 और सीधे रखा के तो लिखेंगे 3 के और यह आप कर जाएगा यहां से greater than 0 तो के स्क्वाइर चार तीयां 12 अब इसको लगाएंगे देखें कैसे के स्क्वाइर चार तीयां 12 के greater than sorry less than 0 इसमें से मैं के कॉमन लेनुगा सर हमारा यहां से के कॉमन लेने के कितना बचेगा k-12 less than 0 तो अब आपका क्या होगा समझे एक आपका k हमारा 0 जो आजाएगा 1 आपका k-1 जो है 0 जो है इसको कैसे लिखोगा मैं तो इसको मैं लिखोगा यहां से k जो है पहले कितना आजए कि समझे जीरो छोटा आजाएगा और एक वार में आपका आजाएगा के जो है 12 से छोटा आजाएगा यानि कि सर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ जीरो के 12 यह होगा इसका उच्छे जवाब यहां से तो इस question को मैं क्या लिख सकता हूँ यहां पर इस question को मैं कह सकता हूँ कि sir हमारा जो right answer होगा 19 question का तो इसका हमारा answer क्या हो जाएगा D वाला हो जाएगा ये है आपका answer perfect समझ में आया अब मैं आपको ले चलता हूँ और आगे अभी आगे हमारे और भी question है इसको देखिए अगर मान लीजे आपका paper आज हो रहा है और आपके paper में ये question आ गया है और यही question आपको selection दिला सकता है ये है वो एक number जो आपको selection दिलवा भी सकता है और आपका selection रोग भी सकता है ठीक है चलिए अब समझे एक त्रिकोड में सम कोल की विपरीत इसको समझेगा यही वो question है जो आपको selection दिलवा सकता है अब समझेगा एक त्रिकोड में सम कोल की विपरीत भुजा की लंबाई है 9 root 3 cm उस कोल की विपरीत भुजा भाली भुजा की लंबाई क्या होगी जिसका मान है 30 दिगरी ठीक है चलिए तो अब मैं आपको बताते हूं क्या दिया गया एक त्रिकोड में सम कोल की विपरीत भुजा की लंबाई क्या है देखी तो यह मैंने बना लिए एक सम कोड तो यह जो मारा सम कोड नब्बे इसके विपरीत भुजा की लंबाई 9 root 3 है और उस कोल की विपरीत भुजा की लंबाई क्या होगी जिसका मान 30 है अगर इसका मान 30 डिगरी है तो इसकी विपरीत भुजा यह इसका मान क्या होगा यह निकालना है ठीक है तो आईए आपको बताते हैं आपका सही जवाब क्या हो जाएगा यहां से साइन 30 लगाएंगे साइन ठीटा वरा तो लम्ब बटे कर साइन 30 कवान था 1 बटे 2 बराबर लम्ब हमारा दे रखना है यहां से एक्स बटे हाजएगा 9 रूट 3 यह मैरा इधर जाएगा एक्स बराबर कितना आजएगा x बरावर आजाएगा 9 root 3 बटे 2 यानि कि sir हमारा answer क्याएगा d आजाएगा कैसे मैं एक बर और बता दे रहाँ आपको आपको sir यहाँ पर क्या दिया गया था यह triangle दे रखा था यह आपका 90 था और यह आपको दे रखा था 9 root 2 दे रखा था यह आपका x है यह 30 दिगरी है आपको x का मन ज्याद करना है sir आपको मैं बता दू क्या लगाएंगे? sin 30 लगाएंगे sin 30 बराबर लिखते है लंब बटे कंण sir लंब कितना है हमारा? x है कंण कितना है sir? 9 root 2 है sin 30 का मन कितना होता है? 1 बटे 2 होता है ओकी सर, x बटे 9 रूट 2, तो ये मेरा इधर चला जाएगा, x एकम x हमारा आजाएगा, तो हमारा कितना आजाएगा, x वराब लिखेंगे, 9 रूट 2 बटे 2, यानि कि सर, हमारा answer यहां से कितना आजाएगा, d वाला answer बिलकुल राइट होगा, परफेक्ट होगा, और ये है आपका अगला question, इसको बताइए, 10 square A, sin square A किसके बराबर होगा, सर, आपको यहाँ पर क्या बताना है, 10 square A, sin square A, ये क्या हो जाएगा, इसको बताइगा, जी, चली, आपको बताते, इसको कैसे लगाना है, आपको, तो मैं यहाँ पर क्या लिखने वाला हूँ, मुझे जानक समझें आ ह Recomm 탭 खरक को यहां पर बताना एसमझे वन्पर रहाबर रही और इसार सेक स्कुरें होता है और इसको मैं लिखूँगा यहां से तैन स्कुरें बराबर में क्या लिखता हूे सैख स्कुरें माइनस बन लिख सकते हैं, सैक इस्क्वाइर माइनस बन, बस यही मैं करने वाला हूँ, तो सर मैं क्या करूंगा, 10 इसक्वाइर एक पी जगा लिखूंगा, सैक स्क्वाइर 에 माइनेस बन ब्रैकेट बंध और इधर लिखाएंगा साइन इसक्वाइर तो सायन की मल्रीकर हो इसे भी करोंगा तो मैरा क्या जाएगा वंहे टॉ साइन ईस्क्वाइर और मेरा क्याद रखा, यहां प्र तो 21 question का आपका answer हो जाएगा A वाला प्रशान सर जी आपको बता दें आपका B वाला नहीं होगा A वाला राइट आपको समझ में आगे आपको सर कोई doubt हो, तो मुझे आप बता सकते हैं, मैं प्रियास करूँघांगा आपको समझाने का, जब तक आप समझ नी जाएंगे, तब तक आगे बढ़ेंगे नि, और जब तक समझ जाएंगे ळूसर्गा निए जैसे समझ जाएंगे तुरंग बड़ जाएंगे, अगला question देखें इसको बताते गा, 23 question का आंसर क्या लिख सकते हैं, इसको मैं क्या लिखूंगा, cot 2 pi minus pi by 3, लिख सकते हैं की ने लिख सकते हैं, बिलकुल लिख सकते हैं, सर ध्यान दीजे, cot 5 pi बटे 3 लिख सकते हैं, 2 pi minus pi by 3, कैसे, 3 दूनी 6, 6 में सब्सक्राइगा 5 बटेगा, cot 360 minus theta होता है, minus क cot theta, सर अब एक formula आपको याद करा दे, cot 360 minus theta आपका क्या होता है, minus का cot theta होता है, ठीक है सर, अब मैं आपको बताऊंगा, कैसे लगाना है, प्लीज ध्यान दीजेगा, तो मैंने आपको क्या बताए था, cot 2 pi minus pi by 3, इसको मैं लिखूंगा, minus का cot theta, तो minus का मिरा जाएगा, cot pi by 3 आ 3 आजाएगा, समझे का बहुत important class में provide करा रहा हूँ, अब pi का उन होता, 180, 180 बटे 3, 3 छंग 18, हमारा यहां से कितना आजाएगा, यहां से, 180 लिखेंगे, 60 आजाएगा, और यह हमारा आजाएगा, minus का, 1 बटे root 3, ठीक है, तो अगर आपका answer आ रहा है, minus का, 1 बटे 3, 1 बटे root 3, तो बिलकुल आपका right होगा, perfect होचाएगा, अब ले चलते हैं, आपको आगे, हमारा अगला question देगे, इसको बताएगा, x plus 7, 5x minus 3x, 3x minus 6, इसमें x square का coefficient क्या होगा, sir, आपको इसमें क्या निकालना है, coefficient निकालना है, ऐसे question paper में आएगे, सबसे पहले आपको क्या करेंग इन तीनों के मैं multiply direct कर रहा हूँ, लेकिन आपको मेहनत करनी है, तो मैं direct multiply करूँगा, तो मेरा answer आजाएगा, यासे 9x cube, जब आप लोग multiply करेंगे न इन तीनों के, तो आपका बचेगा, minus 9x cube, minus 30x square, plus 201x, minus 210, तो sir, आपको क्या बताना है, आपको बताना है, x square का गुडांग तो x square यह है, और x square गुडांग क्या होगा आपका, minus का 30 जरका है, तो sir, x square का गुडांग क्या होगा, minus का 30 हो जाएगा, समझ में आगे आपको, तो अगर आप cancer यहां से b आ रहा है, तो बिल्कुल आपका right होगा, perfect होगा, इसके बाद देखिए, यह आगया question आपका वही एक number बो है, जो selection दिलवा भी सकता है, selection को रोग भी सकता है, अब फैसला आपकी हाथ में है, कि आपको हाथ से जाने देना है, या इसको हाथ में थामे रखना है, और आपके पास होगे, question को लगाने के लिए, सिर्फ 40 seconds, तो मेरे प्यारे sir, इस question को बताईए, क्या होगा आपका right answer, तो hello, respected sir and ma'am, इस question को ध्यान से समझेए, और बताईए, क्या होगा इस question का सही जवाब, यही यह वो एक question, जो एक number आपके selection में आपका बिलकुल नाम तैक कर सकता है, लाइक करते रहेंगे, share करते रहेंगे, मिलकर support करते रहेंगे, आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है, request है, कुछ भी समझ लीजेए, चलिए, अब पढ़ते हैं question, एक वर्ग का बिकन संभाव तर्भुच की भुझा के बराबर है, सर, एक जो वर्ग है, इसका जो बिकन होता है, बिकन संभाव भुझा के बराबर है, तो वर्ग का बिकन हम जानते है, A root 2 होता है, तो A root 2 हमें दे रखा है, यहां से संभाव तर्भुच की भुझा के बराबर है, तो संभाव तर्भुच की भुझा A root 2 होगे, यदि उस वर्ग का छेतरफल मेरा दे रखा है, पंदरा रूट 3, सर अगर जो है उस वर्ग का छेतरफल दे रखाया 15 रूट 3, Square का छेतरफल क्या होता है, A square, A square बराबर आपको दे रखाया, 15 रूट 3 दे रखाया है, तो A का मन कितना हो जाएगा, Square हटाएगे, root चड़ा देंगे, तो कितना हो जाएगा, पंधरा रूट तीन आ जाएका तो मेरा ए कितना आ जाएका रूट पंधरा रूट तीन अब मुझे क्या निकालना है संभाव तुरुट मेरा तू पंधरा तू तो तो अब आपको क्या बताना है संभाई तरगुज का छेत्र फल का फॉर्मला क्या होता है छेत्र फल बराबर होता है root 3 upon 4 a square तो आपको ये a दिरकान citra a इसका square करना पड़ेगा ये है आपका a तो अब मैं क्या करुँँगा root 3 upon 4 a का माल मेरा कितना हो जाएगा under root में दिरकाता 15 पंदरा रूट तीन ब्रेकेट बंद बाहर दरखत रूट दो इसका पूरे का स्कॉर करना है ठीक है चलिए तो अब मैं आपको बढ़ा दूम हमारा जब इसकॉखार चड़ेगा तो हमारा रूट दो से थो मेरा दो जाए गार यहां पर जाएगा और इसका इसकॉखार कर जाएगा 15 रूट 3 मचेगा और ये 4, 3, 4, sorry 2, 2, 4 हो जागे आसे root 3, root 3 आपका 3 हो जाएगा 15, 3, 45, upon में 2 Sir हमारा answer कितना हो जाएगा 45, 2, 2, square, centimeter समझ में आगे आपको क्योंकि Sir अगर आपको formula नहीं पता है तो मैं आपको बता दू संभाहो तरूश का formula क्या होता है Sir इसको समझी है हमारा बहुत ही top most important question आज मैंने पहली वार आपको बताए है इस तरीके का मैंने आज से पहरे कोई question डिसकस नहीं किया संभाहो तरूश अगर भुजा इसकी A है तो इसका छेत्रफल होता है root 3 upon 4 A square और मैंने संभाहो तरूश की भुजा समझ में आ गया आपको चलिए अब यह है आपका अगला प्रस्न आपके सामने बस आपके तीन question बचे और है उस केंद्री कोड की माप क्या होगी जिसका छेत्रफल 462 वर्ग cm है और ब्रत की तरजया 21 cm है तो केंद्री कोड की माप क्या होगी तो आई है आपको बताते हैं केंद्री कोड की माप होगी ठीटा सर उस केंद्री कोड की माप क्या हो जाएगी ठीटा हो जाएगी हमारा फॉर्मला क्या होता है ठीटा बटे 360 आपको 30 रखे चेत्रफल मालूम है 22 बटे पाई आर स्कॉयर पाई आर स्क्वाइर छेतरफल आपको दे रखा चार सो बासट आप सभी को इस फॉर्मिलियों का अप्लाई करना है सर ठीठा बटे 360 पाई आर स्क्वाइर बटे बराबर 460 अब लिखेंग यहां से ठीठा बटे 360 पाई का वनुता 22 बटे 7 आर स्क्वाइर 21 इंटू 21 बराबर दे रखा चार सो बासट साथ तिया एक्किस छे चार दस दुबारा तीन से इसको कट देंगे यहां से तीन एकम तीन तीन बंजे पंदरा तीन चोग बार एक सो चौबन आ जाएगा हमारे यहां से ठीक है किया हो जाएगा ठीटा वराबर मेरा जाएगा 120 क सरे ठीटा की बात कितना हो जाएगा सब्सक्राइब प्रवान हो जाएगा 120 हो जाएगा 120 यही तो जंग है खुद की आपसे अगर आपने आज खुद को रोग लिया इस पूरे पेपर को अटेम्ट करने के लिए इसका मतलब साफ है आप अपने पेपर के लिए अलल्ट है यही तो मोटिवेशन है मैंने क्या कहता शुरुआत में म आपको बहुत प्रयास करना पड़ेगा अगला कोशन आपके सामरे इसको देखिए एक और दो बस तो अब जानकर आपको अच्छा लगेगा दो कोशन रहेगा यह आपका पहला कोशन और यह दूसरा कोशन और यह अंतिम पोशन है चलिए लगाईए एक कोड अपने पूरा कोड से दो बड़ा है कोड का मान क्या होगा बतायियो घिस नभ्य साथ या फेर 120 तो आइए आपको बताते हैं सरमारा कितना हो जाएगा तो आपको बताने की प्रयास करते हैं इस कोशन को कैसे लगाएंगे समझे एक कोड अपने पूरा कोड से दोगना पड़ा है यानि सर मारा जाएगा ठीटा बराबर लिखेंगे 90 माइनस ठीटा इसका दोगना है तो डवल हो जाएगा ठीगे ना और अब मैं आपको बतातों क्या लोखोंगा नौधनी अठारा एक सो सी ठीटा वराबर हमारा जाएगा एक सो सी माइनस का टू ठीटा सर नाइट में माइन्ड मेरा कम चलता है ओके धन्यवाद आपका बताने के लिए इस कम दिमाग में कैसे हम जादर से जादर कोशन को अटे तो आट साथ छे पांच चार तीन समय में उल्टी गिंतिया चलती है न तो क्या होता है आती हो चीज़े में भूल जाते हैं उसी प्रेशर को मैं यहां पर दूर करना है इतना पढ़ लेना है इतना सीख लेना है कि कोशन के जवाब आपको रट जाएं तो सर यह हो जाएगा 3 ठीटा solve करेंगे 3 यहां से आपका जगा 60 आजाएगा तो 2 और 1 3 ठीटा जाएगा 3 ठीटा बराबर आजाएगा 1803 618 ठीटा बराबर आपका जाएगा 60 और यह है आपका last question आपके सामने तो सर बताइए क्या होगा इसका सही चवाब और class देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद उम्मीद करता हूँ class में full आपने enjoy किया होगा हर एक question को समझा होगा लगाया होगा और आपकी मेहनत को आज मैं salute करता हूँ मेहनत करते रहिए आगे बढ़ते रहिए हम आपके साथ हैं और आपका विकास बिल्कुल अच्छी तरीके से करते रहेंगे एक कोड अपने अनुपूरा कोड का एक कोड अपने अनुपूरा कोड की तुलना में 50% छोटा है कोड की माप क्या होगी चलिए सर बताइए यहां से आपका सही जवाब क्या होगा आईए जानते हैं 30 कोशन की बात करें यहां से एक कोड अपने सप्लिमेंटरी अंगल का जो है 50 छोटा है तो X हो गया और सप्लिमेंटरी अंगल हो गया 180 माइनस X हो जाएगा इससे कितना छोटा है 50 छोटा है ठीक है ना तो बस इसको बताइए X लिखेंगे 180 में से में पचास घटाएंगे 130 लिखेंगे माइनस का X लिखेंगे X X 2X 2X वरावर मेरा आजाएगा 130 आजाएगा 2,5,2,5,65 आजाएगा तो सर X का मन कितना आजाएगा 65 डिगरी आएगा तो अगर आपका आंसर यहां से आ रहा है 65 डिगरी तो बिलकुल आपका राइट है, परफेक्ट है तो कैसी लिएगी साथी हो क्लास उम्मीद करता हूँ सर और मैं आपको क्लास बहुत ही इंपोर्टन लगी होगी बहुत ही हैल्फूल लगी होगी तो लाइक कीज़ेगा शेर कीज़ेगा फिर मिलेंगे सर आप लोगों से आपके कल सुभे मौर्णिंग में कुछ इंपोर्टन क्लास के साथ तो कल बहुती शांदर क्लासिस होने वाली हैं बिल्कुल तयार रिएगा तब तर के लिए साथियो सर नमस्कार